आइए जानते हैं कि एक Civil Servant की अंतरात्मा कैसी होनी चाहिए, जैसा कि हमारा टॉपिक है। तो देखिए, अंतरात्मा में हम पढ़ेंगे यहाँ पे संकल्पना, वर्गीकरण, महत्व और प्रयोग। तो सबसे पहले जो है <clears throat> अंतरात्मा के बारे में जान लेते हैं कि अंतरात्मा होता क्या है। तो देखिए, अंतरात्मा का मतलब होता है अंदर की आवाज़, यानी कि मन की आवाज़, आत्मा की आवाज़। और देखिए, जो आवाज़ जो उचित, अनुचित, नैतिक, अनैतिक का बोध कराती है और निर्णय में सही मार्ग प्रदान करता है। तो देखिए, जो परमात्मा की आवाज़ है, इसको हम दो भागों में बांटते हैं, जैसा कि हमारा ज्ञानात्मक और अधिकारात्मक आवाज़ होता है। और अधिकारात्मक में है कि नैतिक कर्म या आचरण के प्रति प्रेरित करे और अंतरात्मा का निर्णय स्वीकारने के लिए प्रेरित करे। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं हम कि देखिए, सामान्यतः जो व्यक्ति अपने विभिन्न चेतनाओं जैसे कि इंद्रियां, मूल्य और आत्मप्रेम में से अंतरात्मा को श्रेष्ठ मानता है, लेकिन कई अवसरों पर उसकी विशिष्ट प्रवृत्ति जैसे आत्मबोध, आत्मप्रेम, देखिए आत्ममुग्धता, नकारात्मक मूल्य, नकारात्मक मूल्य का मतलब कुंठा, घृणा, उसे अंतरात्मा की आवाज़ सुनने नहीं देता और वह उस आवाज़ के विरुद्ध या विपरीत व्यवहार करता है। देखिए, प्रारंभिक स्थिति में ऐसा करने पर गलानी या अपराध का बोध होता है, लेकिन बार-बार यह करने पर यह अपराध बोध लुप्त हो जाता है। तो देखिए, अंतरात्मा को समझने के लिए हमें अंतः प्रज्ञा से उसके संबंधों को समझ समझना होगा। देखिए, अंतः प्रज्ञा अर्थात किसी के इंद्रिय अनुभव के बिना उसके बारे में अनुमान लगाने से जुड़ा है। देखिए, ऐसे अंतः प्रज्ञा को आपको नैतिक अनैतिक का अनुमान लगाने में मदद करे, अंतरात्मा मदद करे तो उसे अंतरात्मा कहते हैं। देखिए, अंतरात्मा को समझने के लिए पहले इसमें बताते हैं कि अंतरात्मा बराबर अंतः प्रज्ञा प्लस नैतिकता। देखिए, अंतरात्मा का मतलब कि साध्य और अंतः प्रज्ञा मतलब साहस। तो इसके बारे में जानते हैं। देखिए, ऐसी अंतः प्रज्ञा जो व्यक्ति को नैतिक, देखिए, चिंता या दुविधा से बाहर लाती है, अंतरात्मा कहलाती है। तो इसका वर्गीकरण किया गया है, यहाँ पे हम देख सकते हैं। देखिए, त्रुटिहीन, पहला है त्रुटिहीन और त्रुटि त्रुटिपूर्ण के बारे में बताया है, और दूसरा है निश्चित या संभावित या संशयात्मक, और तीसरा है प्रबुद्ध और अप्रबुद्ध।
तो पहला देखते हैं त्रुटिहीन और त्रुटिपूर्ण। देखिए, त्रुटिहीन के बारे में बताया गया है कि परिस्थिति को देखकर निर्णय लें। और दूसरा पॉइंट इसमें है त्रुटिहीन में कि कभी घोर अनैतिक काम भी नैतिक हो सकते हैं। देखिए, सिविल सेवक इसके आधार सिविल सेवक को इसके आधार पर कार्य करना चाहिए। और त्रुटिपूर्ण क्या है? जो लकीर का फकीर हो। देखिए, एक ऐसा निर्णय की ओर ले जाए, ये त्रुटिपूर्ण है। तो देखिए, जैसे हमारा दूसरा यहाँ पे था कि निश्चित, संभावित, संशयात्मक यानी कि सर्टेन, प्रोबेबल और डाउटफुल। तो निश्चित में देखते हैं कि व्यक्ति अपने निर्णय के प्रति 100 प्रतिशत सहमत है, कोई संदेह नहीं है। और संभावित यानी कि प्रोबेबल का मतलब है कि निर्णय एक पक्ष झुका हो या एक पक्ष की ओर झुकी हो, कुछ संदेह हो। और संशयात्मक यानी कि डाउटफुल, देखिए जहां देखिए कि अंतराल के बीच फंसा हो यानी कि फिफ्टी फिफ्टी में हो। तो इसका उपाय है, देखिए कि बताया गया है उपाय के बारे में कि जानकारी, ज्ञान, मार्गदर्शन, अनुभव के सलाह के माध्यम से संदेह को दूर करने का प्रयास करें। और इसमें नेक्स्ट है पराजय। देखिए कोई डाउटफुल नहीं है और एक समय के बाद निर्णय ले सकें। और अजय क्या है? ऐसा डाउट जिसे जीता ना जाए। तो आइए मेन फैक्ट्स जो हमको पढ़ना था उसके बारे में जाने कि Civil Servant की अंतरात्मा कैसी होनी चाहिए। तो उसके बारे में अध्ययन करते हैं कि एक Civil Servant की अंतरात्मा यथासंभव निश्चित होनी चाहिए। संशयात्मक या प्रोबेबल अंतरात्मा की स्थिति में जानकारी जुटाकर उसे जीतने का प्रयास करना चाहिए। देखिए इसको एक बार और रिपीट करते हैं कि एक जो Civil Servant के अंतरात्मा यथासंभव यानी कि जहां तक हो सके संभव निश्चित होनी चाहिए। संशयात्मक प्रोबेबल अंतरात्मा की स्थिति में जानकारी जुटाकर उसे जीतने का प्रयास करना चाहिए। और दूसरा पॉइंट है इसमें प्रबुद्ध। देखिए जो ज्ञानवान हो प्रकाशित हो। और दूसरा है इसमें कि भगवान के दूत के रूप में देखा जाता है। और तीसरा इसमें है पॉइंट करके कि महापुरुष, ऋषि मुनि, सूफी संत, गांधी। और बताया गया कि दर्शन विचार को जन्म दिया, जो क्षेत्र में निरंतर कार्य हैं, विशेषतः जो विशेषज्ञ हैं और अनुभवी हैं। और नेक्स्ट चलते हैं कि बनने का सत्य क्या है। जैसे कि ग्रहणशीलता है, Civil Servant बनने का जो सत्य है वो क्या है? ग्रहणशीलता है और जानने की इच्छा। तो अप्रबुद्ध अंतरात्मा के बारे में जानते हैं कि देखिए जहां व्यक्ति पूर्वाग्रह से जुड़े हैं। और दूसरा पॉइंट है इसमें कि व्यक्ति कठोर सोच रखते हैं। और तीसरा पॉइंट है रूढ़िवादी। और नेक्स्ट है कि नए विचारों को देखिए आत्मसात को तैयार नहीं होते, ऐसी आत्मा जो है अप्रबुद्ध अंतरात्मा कहलाती है।
और इसके प्रयोग के बारे में जानते हैं। देखिए कि जब ज्ञान, बुद्धि, अनुभव विफल हो जाए, देखिए तो नेक्स्ट है कि नैतिक मार्गदर्शन के जो बाहरी स्रोत विफल हो जाएं, जब सत्ता का प्रयोग सामरिक हितों या जीवन मूल्य व्यापक हितों से जुड़ा हो। देखिए जब सत्ता का प्रयोग सामरिक हितों और जीवन मूल्य व्यापक हितों से जुड़ा हो, जब कोई केस स्टडी उपलब्ध न हो, इतने कम समय में निर्णय लेनी है जो नैतिक स्रोतों पर विचार कर पाए। और सावधानियों के बारे में देखते हैं कि देखिए त्रुटिहीन अंतरात्मा को सुनिश्चित करना निश्चित अंतरात्मा की ओर जाना चाहिए। देखिए और नेक्स्ट आगे है कि संशयात्मक अंतरात्मा को जीतने का प्रयास करना चाहिए और नैतिक मूल्यों को प्रभावित बनाकर अपनी अंतःप्रज्ञा को सही रास्ता दिखाना चाहिए। और नेक्स्ट है कि प्रबुद्ध अंतरात्मा से जुड़ने की कोशिश करनी चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।